अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं हॉट एंड सॉर सूप। उसके लिए हमने 250 ग्राम चिकन लिया है, जो कि julian cutting में हमने कट किया है। टू टेबलस्पून हम corn flour ऐड करेंगे इसमें और soya sauce हम ऐड करेंगे, क्योंकि हमने चिकन को कुछ देर के लिए marinate करके रखना है। साथ ही में थोड़ा vinegar हम यूज़ करेंगे। Vinegar भी वन टेबल स्पून और टू टेबल स्पून आप according to your taste add कर सकते हैं। डियर व्यूवर्स, अब हम इसमें थोड़ा सा salt ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून। हाफ टी स्पून ही black pepper powder add करेंगे, मिक्स करेंगे इसको और इसको थर्टी मिनट्स के लिए हम रख देंगे। ग्रीन चिलीज़ हमने कट करके रखी हैं और अब हम इनमें सॉसेज ऐड करेंगे ताकि हम अपने सूप पे इसको अच्छे से स्प्रिंकल कर सकें। एक प्याली में हमने vinegar ऐड किया है और दूसरी में soya sauce हम ऐड करने जा रहे हैं। डियर व्यूअर्स, स्टोव हमने ऑन कर लिया है और कढ़ाई हमने चढ़ा दी है स्टोव पे। अब उसमें हमने टू टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है। साथ ही हम ऐड कर रहे हैं चॉप्ड गार्लिक और उसके साथ ही हमने mushrooms one by four cup हमने लिया है और उसको स्लाइसेस कट करके उसको हम सोते कर लेंगे। साथ ही जो marinated chicken हमने रखा था उसको हम फ्राई करेंगे और तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता, तब तक ये गल नहीं जाता। थ्री टू फोर मिनट्स के लिए हम इसको कवर कर देंगे।
बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हमने साथ ही कुछ वेजिटेबल्स कट करके रखी हैं। julian cutting में हमने एक कप ही गाजर और एक कप bell pepper और एक कप ही हमने cabbage ली है और उनको julian cutting में कट करके हमने मिक्स कर दिया है अपने मिक्स सूप के मिक्सचर में। इसको अब हम जब तक पकाएंगे तब तक थोड़ी सी ये हमारी वेजिटेबल सॉफ्ट ना हो जाए। हाफ़ कप हमने baby corns लिए हैं और उनको भी हम सूप में मिक्स कर देंगे। Three tablespoon chilli sauce हम ऐड करेंगे इसमें और वन टेबलस्पून टोमेटो केचप हम ऐड कर रहे हैं। तो डियर व्यूअर्स, सॉसेस के बाद हम सूप को अपने चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे जब तक इसमें अच्छे से बॉईल ना आ जाए। अब एक प्याली में हमने टू एग्स लेने हैं और उनको अच्छे से बीट कर लेंगे, थोड़ा सा salt और black pepper ऐड करके। ग्रेजुअली एग्स मिक्सचर को ऐड करेंगे और साथ साथ बराबर चम्मच चलाते जाएंगे ताकि एग्स जो हैं वो एक ही जगह पर इकट्ठे ना हो जाएं और बराबर हर जगह पर पहुंच जाएं। इसको कुछ देर के लिए बॉईल आने देंगे और अब हमारा सूप जो है वो बिल्कुल रेडी है। पाँच से छः लोगों को इजीली सूप जो है वो सर्व किया जा सकता है। ये देखिए डियर व्यूअर्स, सूप हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। vinegar और soya sauce और chilli sauce हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। डियर व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है आपको मेरे सूप की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। तो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। अब आपसे इजाज़त चाहूँगी, फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एवरीवन, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।